अगर आपकी इंस्टाग्राम रील वीडियो पर 5 से 7 व्यूज आते हैं या 10 से 15 आ जाते हैं, कभी-कभी 100-200 व्यूज आ जाते हैं, तो इसको वायरल नहीं बोलते। 1000 व्यूज भी आ गए तो उसको वायरल नहीं बोलते हैं। जब मिलियंस में व्यूज आते हैं उसको वीडियो वायरल होना बोलते हैं। तो आप लोग गलत तरीके से रील वीडियो अपलोड करते हो, इसलिए आपका रील वीडियो वायरल नहीं होता है। तो आज मैं आपको सही तरीका बताने वाला हूं कि कैसे आप सही तरीके से रील वीडियो को अपलोड कर सकते हो। अपलोड करने को तो एक साइड में रखो, पहले आपको अपने इंस्टाग्राम की सेटिंग करनी पड़ेगी, तभी तो आप हाई क्वालिटी में रील अपलोड कर पाओगे, तभी तो आपकी वीडियो वायरल होगी। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद जब आप अपनी प्रोफाइल में आ जाओगे, उसके बाद आपको यहाँ पे 3 लाइंस पर क्लिक करना है। तो जब आप यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इसको बड़े ध्यान से समझना, आप में से बहुत सारे लोग मिस्टेक कर देते हैं। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है सेटिंग एंड प्राइवेसी पर। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये इंटरफेस इसका चेंज हो चुका है। यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब आपको सबसे पहले क्या करना है, नीचे की तरफ जाना है, यहाँ पे जाते रहना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा अकाउंट प्राइवेसी। तो जब आप अकाउंट प्राइवेसी पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो अगर आपका प्राइवेट अकाउंट कुछ इस तरीके से ऑन है तो इसको प्यार से ऑफ कर देना है, अदरवाइज आपका रील वीडियो कभी वायरल नहीं होगा। इतना करने के बाद आपको वापस चले जाना है, देन आपको नीचे की साइड जाना है, बिल्कुल नीचे आपको चले जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट टाइप एंड टूल्स। यहाँ पे इसको बड़े ध्यान से समझना, इसमें आपको मिस्टेक नहीं करनी है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, भाई कंफ्यूज होने की तो जरूरत ही नहीं है इसमें। तो यहाँ पे अकाउंट टाइप एंड टूल्स पर आपको क्लिक कर देना है। वापस से मैं नीचे जाता हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस तरीके से 4 ऑप्शन आएंगे। अब आपको यहाँ पे एक तो हो गया ऐड न्यू प्रोफेशनल अकाउंट, एक हो गया स्विच प्रोफेशनल अकाउंट। तो आपको अपने इसी अकाउंट को स्विच करना है प्रोफेशनल अकाउंट में, आपको नया अकाउंट ऐड करने की जरूरत नहीं है। तो आपको यहाँ पे ऊपर वाले पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको नीचे की तरफ यहाँ पे कंटिन्यू का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। तो जब आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे फिर से आपके सामने कंटिन्यू आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको कंटिन्यू कंटिन्यू कर देना है 2-3 बार। देन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आपका किस कैटेगरी में इंटरेस्ट है, आपको एडिटिंग में इंटरेस्ट है, किस चीज में इंटरेस्ट है, तो आप यहाँ पे ब्लॉगर सिलेक्ट कर सकते हो। ये रहा ब्लॉगर। और यहाँ पे अगर आप डिजिटल क्रिएटर हो तो डिजिटल क्रिएटर सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप एजुकेशन से रिलेटेड कंटेंट बनाते हो एजुकेशन सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप खाली रील बनाते हो, आपको कुछ और करना ही नहीं है, तो आप यहाँ पे एडिटर भी सिलेक्ट कर सकते हो। या आप गेमर हो, गेमिंग करते हो, तो आप यहाँ पे गेमर सिलेक्ट कर सकते हो। इतना करने के बाद आपको देखो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आपको गेमिंग में इंटरेस्ट नहीं है, सिर्फ आपको वीडियोस बनाने में इंटरेस्ट है, तो यहाँ पे आपके लिए ये रहा बेस्ट ऑप्शन।
ये रहा वीडियो क्रिएटर, तो आपको यहाँ पे वीडियो क्रिएटर पर क्लिक कर देना है। अब ऊपर की साइड आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिस्प्ले ऑन प्रोफाइल, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आपकी प्रोफाइल पे कोई विजिट करेगा, आप क्या हो, आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट है, तो वो डिस्प्ले पे दिखना चाहिए या नहीं, आप दिखाना चाहते हो या नहीं। अगर आप दिखाना चाहते हो तो मैं इसको ऑन कर देता हूँ, मैं दिखाना चाहता हूँ। अगर आपको भी दिखाना है तो आप इसको ऑन कर देना। उसके बाद आपको नीचे की तरफ डन पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद थोड़ा सा लोडिंग चलता है, यहाँ पे 30 सेकंड भी लग जाता है। इतना करने के बाद आपको क्रिएटर को सिलेक्ट करके रखना है, देन आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे 5 स्टेप कंप्लीट करने हैं। ये 5 के 5 स्टेप कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी होता है। अब इन 5 स्टेप को कंप्लीट नहीं करोगे तो आपका प्रोफेशनल अकाउंट नहीं बनेगा और आपकी रील वीडियो वायरल नहीं होगी। अगर आप प्रोफेशनल अकाउंट नहीं बनाओगे तो रील वीडियो कैसे वायरल होगा भाई, नए लोगों के पास कैसे जाएगा, आपके फॉलोअर्स तक ही पहुंचेगा बस। अब आपको यहाँ पे प्रोफाइल को कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आपको पहले वाले पर क्लिक करना है, कंप्लीट your profile. तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो अब ये मैंने एक फालतू अकाउंट बनाया हुआ है, इसका कोई काम नहीं है मेरे पास। अब यहाँ से नीचे चलते हैं। इसके बाद आपको ऊपर की तरफ बस राइट के आइकन पर क्लिक कर देना है। अगर आपको कोई प्रोफाइल फोटो लगाना है, यहाँ पे क्लिक करके आप प्रोफाइल फोटो लगा सकते हो। तो अभी मैंने Junnu Ki TECH का लोगो लगा दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे डन कर देना है। यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ राइट वाले आइकन पर क्लिक करना है, आपका ये सब कुछ डन हो जाएगा। ये रहा राइट वाला आइकन। तो जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे आपका एक स्टेप बड़े प्यार से कंप्लीट हो चुका है और आपको 5 स्टेप कंप्लीट करने हैं भाई। अब आपको यहाँ पे ग्रो योर ऑडियंस और एक मिलेगा गेट इंस्पायर्ड, तो आपको यहाँ पे गेट इंस्पायर्ड पर क्लिक कर देना है। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको सिर्फ राइट वाले आइकन पर क्लिक करना है ऊपर की तरफ। सेकंड स्टेप आपका कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद थर्ड कंप्लीट करने के लिए ग्रो योर ऑडियंस, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। देन आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो जब हम सबसे नीचे वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लोडिंग चलेगा। आप व्हाट्सएप पे सेंड कर दो किसी के पास। तो अभी मैंने व्हाट्सएप पर शेयर कर दिया और ये वाला जो टिक है ये ग्रीन हो चुका है, पहले यहाँ पे क्लिक होने के लिए नहीं था। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे थर्ड स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे अब रह चुके हैं हमारे 2 स्टेप। अब यहाँ पे सबसे तीसरा जो ये वाला स्टेप है, फोर्थ वाला, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मैं क्रिएट पोस्ट पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आपको 3 पोस्ट करना जरूरी होता है। क्यों होता है वो भी बताऊंगा। तो पोस्ट करना बहुत आसान है। यहाँ पे Junnu Ki TECH मैंने अभी एग्जांपल के लिए लोगो पोस्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे इस वाले एरो पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप एक दो फिल्टर वगैरह लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो।
आपको पोस्ट में जो भी लिखना है तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ न्यू अकाउंट। जो भी आपको लिखना है अपनी पोस्ट में अच्छे तरीके से पोस्ट करना ताकि अच्छा इंप्रेशन पड़े। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे राइट वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया तो मेरा एक पोस्ट कंप्लीट हो चुका है और मैं जाता हूँ अब अपनी प्रोफाइल में। तो मैं अपनी प्रोफाइल में आ चुका हूँ और वापस से मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ। अब जो मेरी प्रोफाइल है यहाँ पे एक पोस्ट हो चुका है सत्रह सेकंड पहले, बट अभी भी हमारे जो स्टेप्स हैं ये कंप्लीट नहीं हुए हैं। तो इनको कंप्लीट करने के लिए वापस से आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। अभी आपको दो पोस्ट और करने हैं, मिनिमम आपको तीन पोस्ट करने ही होते हैं। तो मैं अभी आपको अच्छे अच्छे फोटो डालना है ताकि अच्छा इंप्रेशन पड़े। मैं तो आपको जस्ट कंप्लीट करके दिखा रहा हूं ताकि मैं आपको आगे और भी चीजें समझा सकूं। तो मैं अपनी प्रोफाइल में आया और यहाँ पे दो पोस्ट मैंने कंप्लीट कर दी। अब मैं जा रहा हूँ तीसरी पोस्ट कंप्लीट करने। इंट्रोड्यूस योरसेल्फ पर क्लिक किया, क्रिएट पोस्ट पर क्लिक किया, Junnu Ki TECH का लोगो लिया, यहाँ पे डन किया, वही सिंपल सा प्रोसेस। तो यहाँ पे मेरा ये वाला स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे जाना है explore tools, tools and insight. यहाँ पे क्लिक करने के बाद बस आपको ओके पर क्लिक कर देना है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे अभी भी कुछ रह गया क्या? तो मैंने गलती से चार पोस्ट कर दी, वैसे तो तीन करनी होती है बट कोई बात नहीं, आप तीन कर देना अच्छी अच्छी सी पोस्ट। तो अभी यहाँ पे हमारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आप देखो जो हमने कैटेगरी सिलेक्ट किया था ये रहा वीडियो क्रिएटर, यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है मैं एक वीडियो क्रिएटर हूँ। तो ये काम कंप्लीट करने के बाद आपको रील कैसे पोस्ट करना है सही तरीके से, अब उसको समझिए, ये करना बहुत ज़रूरी था। अब वापस से मैं प्रोफाइल में आता हूं और मैं एक काम करता हूं, एक इंपॉर्टेंट सेटिंग और बताता हूं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है व्यूज ज्यादा पाने के लिए। आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइंस पे क्लिक करना है, सेम प्रोसेस है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ चलते रहना है, चलते रहना है, चलते रहना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो क्या लिखा हुआ है, शेयरिंग एंड रिमिक्स। देख लिया, ये आप सभी के पास ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जाकर इस पे बस क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब इन सारी सेटिंग्स को बड़े ध्यान से देखो, देख रहे हो, बड़े ध्यान से देखो। अब नीचे की तरफ देखो, ये सारी की सारी ऑन हुई पड़ी है, लेकिन सबसे नीचे वाली यहाँ पे देखो ये ऑफ हो रही है, तो इसको भी हम ऑन कर देते हैं। इतना करने के बाद आपको ऊपर की तरफ जाना है। इसका मतलब ये है कि आपकी रील के साथ कोई रिमिक्स वीडियो बना सकता है। अगर आपकी रील के साथ कोई रिमिक्स वीडियो बनाएगा तो उससे ये फायदा होगा, आपकी वीडियो पर भी व्यूज आएंगे, लोग आपके अकाउंट पर भी आकर देखेंगे। तो ये हर किसी के ऑफ ही रहते हैं मोस्टली, तो आपको इनको ऑन करना है। अगर आपका ऑलरेडी ऑन पड़ा है तो बहुत अच्छी बात है। अब चलते हैं रील को अपलोड करने। तो रील को अपलोड करने का सिंपल सा प्रोसेस है, आपको नीचे प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको रील का ऑप्शन मिल जाता है, ये रहा रील। एक तो ये तरीका हो गया हमारा रील को अपलोड करने का। अब मैं यहाँ से वापस आता हूँ, मैं करता हूँ रील में आता हूँ।
तो रील में मैं आ चुका हूँ। मान लो भाई कोई भी ट्रेंड चल रहा है, आप लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हो, जैसे कोई भी ट्रेंड चल रहा है, अभी शेयर बटन पे क्लिक करो, ये ट्रेंड चल रहा है, फालतू का ट्रेंड है, इसको छोड़ो। कोई भी म्यूजिक बहुत ज़्यादा वायरल होता है तो आपको क्या करना है, अगर खुद का वीडियो वहां पे पोस्ट करना है, खुद आपको उसी सॉन्ग पर वीडियो पोस्ट करना है। सपोज यहाँ पे कोई हमारा ही ट्रेंड चल रहा है इस वाले सॉन्ग पर, तो अगर हमें इस पर वीडियो बनाना है तो इसको डाउनलोड करके इसका गाना यूज करके डायरेक्ट अपलोड मत करना। आपको यही तो चीज़ें समझनी है यार ये रील को वायरल करने के लिए। आपको यहाँ पे नीचे की साइड इसके साउंड पर क्लिक करना है। तो जब आप इसके साउंड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको इसको इसी ऑडियो से यूज करना है। अगर आप इसको डायरेक्ट अपलोड करोगे तो रील वायरल नहीं होगा, बहुत कम चांस है, बहुत ही कम। यहां से मैं आपको अपलोड करने के लिए इसलिए बोल रहा हूं because 24,300 रील इस पर ऑलरेडी बनी हुई है। तो आपको यहाँ पे यूज this audio पर क्लिक करना है, या तो आप लाइव, जैसे मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ इस तरीके से वीडियो बनाकर लाइव अपलोड कर सकते हो। दूसरा तरीका है आप अपनी गैलरी में से कोई भी वीडियो सिलेक्ट करके अपलोड कर सकते हो इस गाने पर। मान लो एक ट्रेंड है तो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ कोई वीडियो। तो अभी मैंने एग्जांपल के लिए एक वीडियो सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद इस, इसको एडजस्ट कर सकते हो, जितना आपको कट करना है आगे पीछे से कट कर सकते हो, या बहुत सारे एप्लीकेशन आते हैं एडिटिंग के लिए, आप उनसे एडिटिंग कर सकते हो। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड पर क्लिक करना है। तो जब आप ऐड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अब इन ऑप्शंस का आपको फायदा उठाना चाहिए। कैसे? आपको सबसे पहले तो इस वाले म्यूजिक वाले आइकन पर क्लिक करना है। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे कंट्रोल्स मिलते हैं। ये जो कंट्रोल्स है ना, ये किस चीज़ के कंट्रोल हैं इसको जानिए। तो जैसे ही कंट्रोल पर क्लिक करोगे, आपका जो ओरिजिनल कैमरा का ऑडियो है ये तो बंद रहना चाहिए। अगर आप ओरिजिनल कैमरा का भी ऑडियो लेना चाहते हो तो इसको थोड़ा सा बढ़ा देना। फिर जो आपकी इस वाली वीडियो में जो आप रील अपलोड कर रहे हो उसके भी साउंड आएंगे, और जो आपने ट्रेंड वाला गाना लिया उसके भी साउंड आएंगे। समझ गए ना? इस तरीके से होता है वो। सही तरीका ये होता है अपलोड करने का, कहाँ आप डायरेक्ट पेल देते हो, ये सबसे बड़ी गलती होती है। आपका वीडियो उसी साउंड के अंदर जाना चाहिए अगर ट्रेंड में वायरल होना है, वो इस तरीके से जाता है। तो अभी मेरे को कैमरे का ऑडियो नहीं रखना, मैं डन पर क्लिक करता हूं और फटाफट सारा प्रोसेस कंप्लीट करता हूं। फिल्टर वगैरह लगाना है, गोरा वोरा होना है तो आप यहाँ पे इस वाले फिल्टर पर क्लिक करके, जैसे ही फिल्टर पर क्लिक करोगे बहुत सारे फिल्टर आ जाएंगे, आप फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हो। एक से एक फिल्टर मिल जाते हैं, जो भी ट्रेंडिंग में चलता रहता है ना फिल्टर, जो ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं उसका यूज़ किया करो। उसके बाद आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपका वीडियो सर्च वाले फीड में जा रहा है तो आपको यहाँ पे एडिट कवर पर क्लिक करना है।
कवर ऐसा सिलेक्ट करना है कि लोग एक बार देखें और क्लिक करने पर मजबूर हो जाएं। अगर आपका कोई कवर अच्छा नहीं निकल पा रहा आपकी वीडियो से, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐड फ्रॉम your device. तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपने गैलरी से भी ऐड कर सकते हो। अगर यहाँ से अच्छा कवर फोटो आ रहा है तो यहाँ पे डन करो, खत्म। अब आपको यहाँ पे कैप्शन में लिखना है। कैप्शन में आपको कुछ अच्छी चीज़ लिखनी है, या तो कुछ लिखो मत और लिख रहे हो तो अच्छा लिखो। अब यहाँ पे मैं एक्स वाई जेड कुछ भी लिख देता हूँ, जो भी आपका टाइटल होगा। भाई देखो, अब हर चीज़ तो मैं बताऊंगा नहीं कि आपको वीडियो का टाइटल क्या लिखना है, ये तो आप खुद ही लिखोगे। अब आपको नीचे की तरफ जाना है, यहाँ पे आपको टॉपिक्स का एक ऑप्शन मिलता है, ऐड टॉपिक्स। तो जब आप ऐड टॉपिक्स पर क्लिक करोगे तो आपका वीडियो किस टॉपिक से रिलेटेड है, मान लो भाई स्टाइल एंड ट्रेंड से रिलेटेड है, मैंने एक सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद हेयर स्टाइल से रिलेटेड मैंने सेलेक्ट कर लिया। मान लो भाई आप वीडियो में डॉग्स वगैरह दिखा रहे हो तो आप यहाँ पे डॉग्स ले सकते हो। ये सिलेक्ट करना जरूरी है ताकि इंस्टाग्राम आपका वीडियो उन्हीं के पास भेजे जिस कैटेगरी का यहाँ पे आ रहा है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन नजर आ रहा होगा एडवांस सेटिंग। तो जब आप एडवांस सेटिंग पर क्लिक करोगे, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन रहता है कि जुन्नू भाई हाई क्वालिटी में तो रील अपलोड हो ही नहीं पाती। वो इसलिए नहीं होती, यहाँ पे मैं नीचे की तरफ जाता हूँ, यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, अपलोड एट हाईएस्ट क्वालिटी। ये ऑफ रहता है यार आप लोगों का, तो इस पर क्लिक करके ऑन कर लेना है। अब आपका जो ओरिजिनल क्वालिटी है, हाई क्वालिटी है, वही अपलोड होगा। अब यहाँ पे एक और ऑप्शन हमें मिल रहा है, लाइक्स एंड प्लेज। अगर आप लाइक्स हाइड करना चाहते हो, आप नहीं चाहते कि किसी को मेरे लाइक्स दिखें, बिकॉज हर कोई नहीं चाहता कि भाई मेरे लाइक्स शो हो, तो आप अपनी उस वीडियो के लाइक्स भी हाइड कर सकते हो यहाँ पे क्लिक करके। तो वापस से मैं जाता हूँ और टाइटल आपने लिख दिया। अगर आपको हैशटैग्स लगाने हैं, जो भी आपका मन करे आप वो वाले हैशटैग्स लगाओ। सपोज कोई ट्रेंडिंग में हैशटैग चल रहा है और एक हैशटैग आता है, हैश लगाकर आपको इंस्टा रील लिख देना है। ये टैग आप अपनी हर एक वीडियो में भी यूज कर सकते हो, बहुत सारे लोग यूज करते हैं, बड़े-बड़े स्टार भी यूज करते हैं। उसके बाद आपको नीचे की तरफ नेक्स्ट पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको शेयर पर क्लिक कर देना है। तो बस आपका रील वीडियो हो गया अपलोड। तो भाई आपको रील वीडियो अपलोड करने का सही तरीका तो मैंने आपको सिखा दिया, तो आपने मेरे को क्या दिया? कुछ नहीं दिया ना अभी तक। तो वीडियो को भाई पहले लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो वीडियो तो आपने अपलोड कर दिया, उसके बाद अपनी वीडियो को खुद से बार-बार मत देखो। एंड अगर आपका वीडियो अच्छा होगा, सही तरीका मैंने आपको बता दिया, वीडियो में दम होगा, लोग आपकी वीडियो को देखेंगे, 101% वायरल होगा। अब ऐसा नहीं है कि आपका गंदा वीडियो है, कुछ भी अपलोड कर रहे हो वही वायरल हो जाएगा, नहीं हो पाएगा भाई। कंटेंट में भी दम होना चाहिए। सही तरीका मैंने आपको बता दिया, इससे बेस्ट तरीका और क्या ही बताऊं यार, सारी चीज़ें बता दी। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें एंड बाय बाय।